एक बार इसका इनिशियल पीकप में आपको दिखा देता हूँ जैसे कि ब्रेक लीवर और हैंडल बार में जो डिस्टंस देख सकते हो बहुत ही कम है जिनके हाथ छोटे वो भी से चला सकते हैं ऑफ रोड ही के लिए तो गाड़ी बनी नहीं है बद जो ब्रेकर से वह आपको फील होंगे मैं भी सुजुकी की है तो कोश्चन ही आता है कि बर्ग मैं लेना कि यह की नहीं हेलो गाइज वेलकम बैक तू मैं चैनल कैसे हो आप सब आप बहुत बढ़ी आऊंगे तो आज की वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली बिकॉज मेरे पीछे कड़िए एक्सी 125 2021 मैट ब्लेक स्पेशल एडिशन चला कर देखें के चलने में कैसी है इनिशियल प अल्राइट गाइस सो निकलते हैं अब जैसे ही की को आउन करते कुछ इस टाइप का मीटर कंसोल है एन यह ब्ल्यूतुथ वाला वेरियंट यह ब्ल्यूतुथ वाले वेरियंट के लिए आपको 5000 एक्स्ट्रा पे करना पड़ेंगे बस ज्यादा डिफरेंस नहीं है यहां प पर आपके लिए कैसी रहने वाली है सबसे पहले अगर इसके प्राइस की बात करें तो स्टेट टू स्टेट वैरी करती है बटी इंदोर मद्यपदेश से पर्चेस करिए एक शोरू में अराउंड 80,000 रूपीज है अन्रोड हमें पड़ी है अराउं वन लैक 2,000 रूपीज सबसे पहले इंजन स्पेसिफिकेशन से स्टार्ट करें तो 124 CC का सिंगल सिलेंडर इंजन मिलता है फ्यूल इंजेक्टेड जो की अराउंड 8.5 PS की पावर पेडूस करता है 10 Nm का टॉर्क अगर एंट और से कंपैर करेंगे तो उसमें 9.38 है मतला अराउंड 1.38 PS उसमें कम म मिलता है बट ओर आल बहुती बढ़िया है और देखो दो चीज़े अगर आपको स्पोर्टी लुक चाहिए अगर ज्यादा डिस्टेंस राइट्स करना चाहते हो तो आप एंट और पर जा सकते हो बट अगर आपके घर में आपकी मम्मी कोई फीमेल भी चलाना चाहती है तो आपको दिखा देता हूं तो गया इस सिक्स्टी पर भी जा रही गाड़ी पता नहीं लगता मतलब बहुती स्मूद अभी नॉर्मल फॉर्टी पर चल रही थी गाड़ी मीटर पर मतलब अगर आप स्पीड देखोगे तो मुझे बिल्कुल पर जस्टीस नहीं हो रहा है कि अगर इसकी बात करें तो फ्रेंड में मिलते हैं टेलिस्कोपिक फोक रियर में हैं स्विंग आम सस्पेंशन जो भी अंसर्टेन ब्रेकर एंड जर्क से आइडर एस वेल एस पीलियन को कुछ भी फील नहीं होने वाला है मीटर पर आप देख सकते हो अभी ब्ल्यू लाइट इंडिकेट कर रहा है जैसे ही आप इसे थ्रोटल लेंगे ना यहां पर लाइट्स चेंज होती जाती है जैसे ही आप देख सकते हो अगर गाड़ी को आप लीनियर चला रहे हो तो आपको यहां पर ग्रीन लाइट देखने को मिलती है जैसे आप एक्सिलरेट करोगे यहां पर इसकी लाइट ब्ल्यू हो जाती है तो यह मुझे काफी बढ़िया चीज लगी आपको पता लग तो यह ब्लैक इंसर्ट में मुझे बहुत बढ़िया लगा जो कि मतलब एक अपीलिंग लूग दे रहा है गाड़ी को बंस तो देखो फील होंगे बिकाज ऑफ रोड़िंग के लिए तो गाड़ी बनी नहीं है बद जो ब्रेकर से वह आपको फील होंगे उसके आद होन आपको इसमें बेसिक ही मिलता है मैं आपको एक बार सुना देता हूँ बेसिक हाउन प्रोवाइड करा है इंजन बहुत ही रिफाइंड है आपको कुछ भी स्ट्रोक नहीं आने वाले गाड़ी के अगर आपको ज़्यादा स्पोर्टी साउंड चाहिए तो एंट और के लिए जाओ एंड बर्गमेन भी सुदू की की है तो कोशन ही आता है कि बर्गमेन लेना चाहिए की नहीं तो सिंपल ची चीज है अगर आपकी रनिंग जादा है डेली 100 किलोमेटर प्लस चलाना चाहते हो तो आप बर्गमेन पे जाओ बिकॉज हो एक क्रूजर स्कूटर है जादा डिस्टेंस आप उस पे इजिली कवर कर सकते हो बट अगर आपकी सीटी रनिंग है आपका कोई भाई पापा सब चलाने वाले फैमिली मेंबर्स के लिए कॉमन गाड़ी चाहिए तो एक्सिस 125 वन आप दो बेस्ट चॉइस रहने वाली है यह अभी आपके सामने गाड़ी मैट ब्लैक कलर में मैट कलर से से रहते हैं और जिसे कि मेरे पास भी एंट टॉर्क है मैट यलो कलर में तो गाड़ी कितनी भी घंदी हो जाए वह अच्छी क्लीन ही दिखती है मतलब उस पर डर्ट पार्टिकल बिल्कुल भी विजिबल नहीं रहते हैं और अगर आप गाईस बोलोगे तो मैं इस पर माइलेज टेस्ट भी आपके लिए लेकर आजाओंगा कंट्रोलिंग बहुत ही बड़ी है आप हैंडलिंग देख सकते हो गाड़ थोड़ी हलकी लगती है और मतलब अभी मैंने थोड़ी सेसी करी गाड़ी को जो एंटार्क में कॉन्फिडेंस आता है वो तो नहीं आ रहा बट बाकी हैंडलिंग बहुत ही बड़ी है लाइट वेट स्कूटर है फीमेल राइडर्स को चलाने के लिए बहुत इजी रहेगा विकाद आप देख सकते हो यह जो एकसलेटर डिसस्टेंस है न आप जैसे कि ब्रेक लीवर और हेंडल बार में जो डिस्टेंस देख सकते हो बहुत ही कम है तो जिनके हाँ छोटे वो भी से चला सकते है छीछ फीट हाईड़ वाले लोग को भी चलाने में कोई भी दिक्कत सिटी कम्यूट के लिए तब बहुत ही बढ़िया रहने वाली है और गाइस में इस पर ओनर रिव्यू एन एक डीटेल रिव्यू दोनों बना चुका हूं अगर आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखिए तो आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगी एक बार जाकर देख कि 125 CC में इतने ओप्शन्स थे फिर भी उसने एक्सिस 125 कोई क्यों चूज करा कि अग्लव भी आप देख सकते हो मैं इस पर भी वीडियो बना चुका हूं उसकी भी आपको पर्चेस लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो मैंने सुचा है राज है कि आपके लिए फील होगी आप देख सकते हो मैं इसको चला पा रहा हूं जबकि मैंने एक्सिस मतलब ऐसी मेरी डेरी चलाने के प्रैक्टिस में भी नहीं है अभी मैंने मतलब फर्स्ट टाइम यह वाला वेरियंट चला है बट फिर भी चलाने में बहुत बढ़िया लग रही है यूएस्बी पोर्ट आपको यहां पर मिल जाता है तो अगर आपको चार्जिंग करनी है तो डाइरेक्ली आप यही भाहर से कर सकते हो तो यही था आज का एक छोटा सा राइट रिव्यू आई होब आपको वीडियो में मजा आया होगा चैनल पर कोई भी नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना उसके पास आपको वैल आइकन मिल जाएगा उसको प्रेस कर लेना जिससे आपको मेली लेटेस्ट वीडियो उसके अपडेट मिलते रहेंगे